Hello and welcome to Triple S classes. I welcome you all on this platform Triple S. जैसा कि पिछले लेक्चर में हमने देखा, हमने प्रोजेक्ट टाइगर देखा, उसके बाद हमने क्या कुछ इनिशिएटिव्स लिए हमने ग्लोबल लेवल पे या नेशनल लेवल पे एलिफेंट एंड इनकी हैबिटेट को, इनके हैबिटेट को, इनके कॉरिडोर्स को प्रिजर्व करने के लिए, कंजर्व करने के लिए क्या कुछ स्टेप स्टेप्स लिए। उसके बाद हमने देखा प्रोजेक्ट लियोपार्ड, क्या कुछ स्टेप्स इनिशिएटिव्स लिए गए। आज के इस लेक्चर में हम फर्दर क्या इनिशिएटिव्स लिए गए कश्मीर स्टैग that is hangul को प्रोटेक्ट करने के लिए, एक और बायोडाइवर्सिटी स्पीसी को प्रिजर्व करने के लिए क्या कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए। तो वे बैक इन 1970, 1970 में आज़ादी मिलने के बाद, क्योंकि जो ब्रिटिशर्स यहाँ पे रूल कर रहे थे इंडिया में, वो काफ़ी ज़्यादा पोचिंग कर रहे थे इन एनिमल्स का, चाहे वो टाइगर की बात हो चाहे वो हांगुल की बात हो, इन एनिमल्स की पोचिंग करते थे, इलीगल हंटिंग इन इनकी की जाती थी। तो 1970 में एस्टिमेट किया गया कि इन इनकी पॉपुलेशन अराउंड 150 ही थी। तो उसी टाइम 1970 में ही 1970 में ही ये इनिशिएटिव लिया गया प्रोजेक्ट हांगुल का। क्या है प्रोजेक्ट हांगुल? हांगुल जिसको लोकली हांगुल बोलते हैं कश्मीरी लैंग्वेज में, Kashmir stag also called as hangul in Kashmiri language, ये एक सब स्पीसी है जो रेड डियर जो कि सेंट्रल एशिया में पाया जाता है, उसी रेड डियर का एक सब स्पीसी है। एंड जो ये रेड डियर है, ये जो नॉर्दर्न इंडियन स्टेट्स है, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स है, नॉर्दर्न स्टेट्स है इंडिया में, वहाँ पे पाई जाती है। जो हिमालयन स्टेट्स है वहाँ पे रेड डियर पाया जाता है एंड इन्हीं का सब स्पीसी है Kashmir stag that is hangul. Hangul Kashmir stag state animal है जम्मू एंड कश्मीर का। एंड अगर हम कश्मीर की बात करें, कश्मीर में जो दाचीगाम नेशनल पार्क है वहाँ के एलिवेशंस पे, वहाँ उस पार्क में इनको पाया जाता है, इनकी पॉपुलेशन वहाँ पे बसती है। एंड कुछ एनिमल्स कहाँ पे है, ओवीरा आरू जो कि आपको पहलगाम अनंतनाग में मिलेगी, वहाँ इस नेशनल, एक तो दाचीगाम नेशनल पार्क में and Ovira Aru wild life sanctuary में भी कुछ एनिमल्स, कुछ इंडिविजुअल्स है हांगुल के, रेड डियर के। एंड अगर हम बात करें बाय the beginning of, अगर हम ट्वेंटियथ सेंचुरी के आगाज़ में देखें तो तकरीबन 5000 एनिमल्स थे, इंडिविजुअल्स थे कश्मीर में।
कश्मीर में around 5000 animals were in the beginning of twenty century. लेकिन मैंने आपको पहले ही बोला काफ़ी ज़्यादा इनकी हंटिंग होती थी, पोचिंग होती थी, उसकी वजह से इनका नंबर घटा। क्या कुछ थ्रेट्स थे जो कि हमने पहले ही देखे? क्या बायोडाइवर्सिटी के लॉस होने के थ्रेट्स है, क्या बायोडाइवर्सिटी को थ्रेट्स होते हैं? फर्स्ट इज हैबिटेट डिस्ट्रक्शन इनका हुआ, क्योंकि ह्यूमन सेटलमेंट्स बसाने के लिए एक तो इनके हैबिटेट्स को डिस्ट्रॉय किया गया, इनके हैबिटेट्स को डिस्ट्रॉय किया गया एग्रीकल्चर लैंड के लिए, एंड ओवर ग्रेजिंग जो कि डोमेस्टिक स्टॉक होता था, जो आसपास की कम्युनिटीज़ थी वो वहाँ इन एरियाज़ में ओवर ग्रेजिंग करवाती थी, अपने डोमेस्टिक लाइव स्टॉक को वहाँ ले जाती थी, जिससे इन जो डियर है, जो हांगुल है, इसको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता था साल भर के लिए, तो उससे क्या होता था, इनकी डेथ होती थी। या पोचिंग जो काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल फैक्टर रहा है इसमें, तो इनकी पॉपुलेशन 1970 तक आते आते इनकी पॉपुलेशन कुछ डेढ़ सौ ही बची थी। तो डेढ़ सौ होने के बाद 1970 में इनिशिएटिव लिया गया कैसे इसको कंजर्व किया जाए, कैसे इनकी पॉपुलेशन उसको बढ़ाया जा सके। तो जो स्टेट गवर्नमेंट है जम्मू एंड कश्मीर का, उन्होंने 1970 में उन्होंने आईयूसीएन से मिलके एंड जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है, इन दो एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन से मिलके इन्होंने प्रोजेक्ट हांगुल को लॉन्च किया, इसको स्टार्ट किया, ताकि इनकी हैबिट इन आ, एक तो इन इंडिविजुअल उसको बचे हुए एनिमल्स को बचाया जा सके एंड दूसरा इनके हैबिटेट को कंजर्व कर सके। एंड उसके बाद 10 साल बाद 1918 में 1980 में जब इनकी पॉपुलेशन इन्यूमरेशन की गई तो उस टाइम पे देखा गया कि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट हुई थी इनके नंबर्स में, अराउंड 4000 एनिमल्स उस टाइम पे देखे गए, यानी कि काफ़ी ज़्यादा सक्सेस रहा है प्रोजेक्ट हांगुल। उसके बाद ये थे कुछ स्टैटिक अबाउट बायोडाइवर्सिटी, ये कुछ स्टैटिक टॉपिक्स थे। अब जो कुछ रह जाता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। अब रह जाता है आपके Enviornment Ecology and Bio Diversity में, अब रह जाता है एनवायरमेंटल पोल्यूशन एंड कुछ एक्ट्स, कुछ एक्ट्स जो पास किए गए, अब उनको भी हम डिस्कस करेंगे बाद में आने वाले लेक्चर्स में। आज के हम इस लेक्चर में हम कुछ करंट अफेयर्स देखिए। करंट की तरफ देखिए तो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है, न्यूज़ में रहा है Haiderpur wetland, forty seventh Ramsar site है इंडिया की। रामसार कन्वेंशन क्या है? ये एक इंटर गवर्नमेंटल एनवायरमेंटल ट्रीटी है जो कब लाई गई, एस्टेब्लिश की गई, लॉन्च की गई 1975 में। हैदरपुर वेटलैंड की बात करें तो हैदरपुर वेटलैंड आपके उत्तर प्रदेश के जो बिजनौर डिस्ट्रिक्ट है वहीं से बिलोंग करता है। Haiderpur wetland is in Uttar Pradesh. And 1984 में जो जहाँ पे Solani river and river Solani and Ganga जहाँ पे आपस में मिलते हैं, वहाँ पे जो पानी का बहाव है उसको कम करने के लिए मदिया गंगा बैरेज बनाया गया। तो उसी बैरेज के बनने के बाद एक वेटलैंड बन गया जिसका नाम पड़ा हैदरपुर वेटलैंड। हैदरपुर वेटलैंड ये एक पार्ट है हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का। तो इससे आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्या पूछा जा सकता है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता चला जा रहा हूँ, कल करता कर रहा कर तो वो भी हम शेयर करेंगे। हैदरपुर वेटलैंड कहाँ पे है? आपके यूपी में, उत्तर प्रदेश के बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में है, राइट। उसके बाद हाल ही में काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है Orang national park. Orang national park ये आसाम में है। आसाम गवर्नमेंट ने रिसेंटली ये डिसाइड किया कि इसके एरिया को तीन गुना बढ़ाया जाए, इसके एरिया को तीन गुना बढ़ाया जाएगा। आसाम गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है। अब ये पूछा जा सकता है क्योंकि आजकल न्यूज़ में रहा है तो आपके एग्जाम में पूछा जा, जा सकता है कि औरंग नेशनल पार्क किस स्टेट से बिलोंग करता है, तो वो है आपका असम, राइट। उसके बाद कुछ फैक्ट्स देखते हैं जो पूछे जा सकते हैं, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है वो हम देखेंगे। अर्लियरली पहले इसका नाम था Rajiv Gandhi Orang national park, very important. Rajiv Gandhi Orang national park इसका पहला नाम था, जो ब्रह्मपुत्र रिवर है उसी के नॉर्थ बैंक पे है असम में, एंड अराउंड एट्टी स्क्वायर किलोमीटर इसका कुल एरिया है। इसको मिनी काजीरंगा नेशनल पार्क कहा जाता है। ये एक आईयूसीएन स्टेटस है। कौन? Orang national park. ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है एंड ये भी इंपॉर्टेंट है। पहले इसको बोला जाता था राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क जो कि असम में है औरंग नेशनल पार्क, एंड इसको मिनी काजीरंगा कहा जाता है, that is छोटी Kaziranga national park. IUCN site है। एंड अगर हम देखें तो 1985 में इसको डिक्लेयर किया गया था एज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। उसके बाद 1999 में इस ईयर में इसको नेशनल पार्क डेजिग्नेट किया गया, इसके स्टेटस को बढ़ा दिया गया as national park. Forty ninth tiger reserve है इंडिया का, ये भी आप ध्यान रखेंगे, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है। एंड अगर हम उसके बाद देखें, ये जो औरंग नेशनल पार्क है, हाल ही में जो एनटीसीए के द्वारा टाइगर एन्यूमरेशन, टाइगर एस्टिमेशन किया गया, इनकी सेंसस की गई, तो औरंग नेशनल पार्क में देखा गया कि अगर हम हर किसी जो हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर है, हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में आपको अराउंड थर्टी सिक्स टाइगर्स मिलेंगे। एंड सबसे ज़्यादा tiger density in the country किस नेशनल पार्क में है, तो वो है आपकी Kaziranga national park. Kaziranga national park में हाईएस्ट टाइगर डेंसिटी है इंडिया में।
क्या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने डिस्कस किए? एक तो हमने देखा औरंग नेशनल पार्क असम में है, इसको राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क कहा जाता था पहले, इसको मिनी काजीरंगा नेशनल पार्क बोलते हैं, आईयूसीएन साइट है। एंड अगर उसके बाद अगर हम देखें कब बनाई गई, 1990 में इसको डिक्लेयर किया गया था एज नेशनल पार्क। एंड अगर हम देखें सबसे ज़्यादा टाइगर डेंसिटी किस पार्क में है तो वो है काजीरंगा नेशनल पार्क। अब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट में लिखना कि काजीरंगा नेशनल पार्क किस स्टेट में है इंडिया में, राइट। उसके बाद action plan for introduction of cheetah, हाल ही में जो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है उन्होंने एनटीसीए की मीटिंग में इसको रिलीज़ किया गया। एनटीसीए की NTCA national tiger conservation authority के नाइनटीन्थ मीटिंग में एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने action plan for introduction of cheetah ये ड्राफ्ट प्रपोजल इन्होंने रिलीज़ किया। क्या प्रपोजल है कि आने वाले जो नेक्स्ट फाइव इयर्स होंगे उन फाइव इयर्स में अराउंड फिफ्टी चीताज को इंट्रोड्यूस किया जाएगा इंडिया में, राइट। एंड अगर हम देखें तो इनमें से अराउंड ट्वेल्व टू फोर्टीन को लाया जाएगा, इंपोर्ट किया जाएगा इनको साउथ अफ्रीका या नमीबिया से एंड नमीबिया से। एंड इनकी जो इंटरनेशनल ट्रांसपोर्टेशन होगी वो होंगी आइदर या तो कमर्शियल एयरलाइन के थ्रू या एक स्पेशल चार्टर्ड फ्लाइट के थ्रू इनको लाया जाएगा, इंपोर्ट किया जाएगा वहाँ से, कहाँ से, Africa, South Africa and Namibia से। एंड जिनको ये ट्रांसपोर्ट की करने की बात है that is in चीतास को कहाँ ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, कहाँ इंट्रोड्यूस किया जाएगा, कूनो पालपुर नेशनल पार्क जो कि मध्य प्रदेश में है। देखिए अब यहाँ से क्या पूछा जा सकता है, एक तो पूछा जा सकता है Kuno Palpur national park is in which state, तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश। एंड जो action plan for introduction of cheetah in India, इन को कहाँ से इंपोर्ट किया जाएगा, Africa, South Africa and Namibia से, फिर इनको इंट्रोड्यूस किया जाएगा कूनो पालपुर नेशनल पार्क जो कि मध्य प्रदेश में है। उसके बाद प्लान बी, प्लान बी क्या है, जो नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवे है, जो नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवे है उनके द्वारा लॉन्च किया गया है प्लान बी। क्या प्लान है, ये प्लान है कि जो ट्रेन है, जो ट्रेन ट्रैक्स है, जो रेल पटरियां हैं, कई सारे टाइगर हैबिटेट से गुजरती हैं, तो वहाँ से जो टाइगर्स होते हैं जो टाइगर्स होते हैं कई बार वो ट्रेन के नीचे आके मर जाते हैं। तो इसी को एड्रेस करने के लिए नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवे ने लॉन्च किया है प्लान बी। क्या है कि यूनिक डिवाइसेस इंस्टॉल किए जाएंगे जो रेलवे ट्रैक्स है उनके आसपास, उनके इर्द गिर्द ये डिवाइसेस लगाई जाएंगी, सेटअप की जाएंगी। उन ये डिवाइसेस क्या है, वहाँ से निकलती है जो बीज होती है उनकी वो बजिंग साउंड्स वो प्रोड्यूस करती हैं ये डिवाइसेस। उससे क्या होता है, जो ये बजिंग साउंड है इन बीज का, उससे जो एलिफेंट्स है वो काफ़ी ज़्यादा इरिटेट होते हैं एंड वो ट्राई करते हैं, वो कोशिश करते हैं कि इस साउंड से दूर रह सके। तो जैसे ही ये रेलवे ट्रैक्स के आसपास इनको इंस्टॉल किया जाएगा इन डिवाइसेस को, तो उससे क्या होगा, जैसे ही कोई ट्रेन गुजरेगी तो इनकी साउंड से क्या होगा, जो ये साउंड प्रोड्यूस करेंगे जो एलिफेंट्स है वो क्या करेंगे, वो दूर दूर भागेंगे इस रेलवे ट्रैक से। This is plan B. And इसके लिए सॉरी एंड इसके लिए हाल ही में जो इंडियन रेलवे है इनकी तरफ से बेस्ट इनोवेशन अवार्ड मिला है नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवे को इस प्लान के लिए। तो आपके एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है, प्लान बी किन्होंने लॉन्च किया, नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवे ने। एंड बेस्ट इनोवेशन अवार्ड किसको मिला, नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवे को, इंडियन रेलवे की तरफ से। क्या कुछ डिवाइसेस है वो हमने डिस्कस करी कि buzzing sound of bees produce करेंगे ये डिवाइसेस, जिससे क्या होगा कि जो एलिफेंट्स है वो दूर रहेंगे इन ट्रैक्स से। एक और कॉन्सेप्ट है इसी के साथ, इको ब्रिजेस का कॉन्सेप्ट। कई बार क्या होता है, जो वाइल्ड लाइफ जोन्स होते हैं बड़े बड़े, जो नेचुरल हैबिटेट्स होते हैं, चाहे अगर हम एलिफेंट्स की बात करें, जो कॉरिडोर्स होते हैं एलिफेंट कॉरिडोर्स, तो क्या होता है कई बार जो हमारे हाईवे प्रोजेक्ट्स होते हैं वो इन जोन से गुजर रहे होते हैं, वो वहाँ से मतलब पास ऑन करते हैं। एंड कई बार जो रेलवे ट्रैक्स भी होते हैं वो हमें यहीं से पास करवाने पड़ते हैं। तो कई बार क्या होता है, तो जैसे ही कोई ट्रेन आ रही होती है तो ये एलिफेंट्स यहाँ से गुजर रहे होते हैं, तो कई बार ये ट्रेन के नीचे आके मर जाते हैं। तो इको ब्रिजेस का कॉन्सेप्ट यही है कि यहाँ जहाँ से जिन जोन से, वाइल्ड लाइफ जोन से, जिन कॉरिडोर से ये हाईवेज़ या रेलवे ट्रैक्स गुजर रहे हैं, तो उनके लिए या तो हाईवे के ऊपर एनिमल्स के लिए, एलिफेंट्स के लिए पर्टिकुलरली, या तो इन हाईवेज़, इन रेल ट्रैक्स के ऊपर से इनके लिए अलग से रास्ता बनाया जाएगा, या फिर इनके नीचे से इनके लिए कोई टनल खोद दी जाएगी जिनसे इनको प्रॉपर, जिनसे इनको एक प्रोटेक्टिव ट्रांसपोर्ट, ये इनको प्रोटेक्टिव वे मिल सके कि ये एक दूसरे से, ये एक हैबिटेट से दूसरे हैबिटेट तक ट्रैवल कर पाए। This was all about today's session. Hope that आज का सेशन आपके लिए इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट है ही, तो आपके लिए फ्रूटफुल रहे आपके आने वाले एग्जाम्स में। So thanks, have a good day.